कोटा में रिवर फ्रंट बनाकर सरकार के खासम खास मंत्री shanti dhariwal चर्चाओं में हैं। प्रहलाद गुंजल उनके सामने खड़े होते हैं और उन्होंने इस रिवर फ्रंट के निर्माण में एनवायरमेंटल लॉज का वायलेशन होने की बात कही और यह कहा सुप्रीम कोर्ट के आदेशों की अवहेलना है, देश में पर्यावरण के लिए बने कानूनों की अवहेलना है। यह बात इतर है, लेकिन बात यह है कि सैकड़ों करोड़ रुपए वहां लगा दिए गए और छोटी मोटी चीजें और भी आई, टाइलें उखड़ रही है वगैरह। लेकिन बात आज करेंगे बजट, एक बड़े बजट की। कोटा में एक बॉलीवुड इवेंट करवाया जाना है जिसमें बॉलीवुड के कई सितारे पहुंचेंगे। करोड़ों रुपए का बजट उस मद से लेने की बात कही गई है जिसमें मीडिया को दिए जाने वाले 50 करोड़ रुपए एक मूल बजट के रूप में है, उसमें से यह पैसा बॉलीवुड नाइट के लिए गहलोत सरकार की ओर से आग्रह किया जा रहा है। यूआईटी का एक पत्र जारी हुआ है जिसमें यूआईटी की जो अधिकारी है संचिता विश्नोई, उन्होंने पूरा उल्लेख किया है और यह कहा है कि जो डिमांड की जा रही है वो ज़्यादा है, यानी कि जो टेंडर प्रक्रिया होती है उसमें एक एसटीपी होती है, शॉर्ट टर्म परमिट जिसे कहते हैं कि अगर कोई अत्यावश्यक कार्य हैं तो प्रत्येक जो बॉडीज़ हैं उनको राइट है कि आप इतने रुपए, जैसे प्रधानमंत्री का दौरा हो गया, हेलीपैड बनाना है, आपदा जैसी स्थिति होगी, तत्काल कोई काम करना है, तो ऐसे में टेंडर की प्रक्रिया में अगर उलझ जाता है काम तो उसके लिए एसटीपी यानी शॉर्ट टर्म परमिट जारी किया जाता है। परंतु यहां बॉलीवुड नाइट के लिए एसटीपी जैसा माहौल बनाया जा रहा है और वो भी 50 करोड़ का खेल है पूरा। और आपको जान के हैरत होगी कि कितने आतुर हैं सरकार के नेता बॉलीवुड सितारों से मिलन के लिए कि 50 करोड़ रुपए जो सरकारी कामों के प्रचार प्रसार के लिए खर्च होने का मद है, उस मद में से 18 करोड़ रुपए इस एक इवेंट पर खर्च करने की अनुमति सरकार ने विशेष तौर पर दी है। संचिता बिश्नोई ने एक पत्र लिखा और यह कहा है कि सरकार की ओर की जो गाइडलाइन है उसमें सिर्फ 4 करोड़ रुपए अधिकतम खर्च किए जा सकते हैं। अगर आप इस पत्र को पढ़ते हैं तो नजर आएगा यह पैसा जनता ही की जेब से निकला है, यह पैसा आपकी हमारी जेब से निकला है और ये किसी और मद में खर्च होना था। यह खर्च Rajasthan की विधायिका यानी कि विधानसभा के पटल पे आए बजट से तय हुआ है और अब एक बॉलीवुड नाइट कराने का मन में आया है शहंशाह के, और शहंशाह के मन का यह जो माहौल है इसको थोड़ा रोमानी किया जाए, इसके लिए एक बॉलीवुड नाइट करवानी है कोटा में और उसके लिए पैसे का ये खेल हो रहा है। आप इस पे क्या कहते हैं, टिप्पणी जरूर करें और सब्सक्राइब करें thinq360 को।